Hello friend, how are you all. आप सभी कैसे हैं? तो मैं आप लोगों को जो है ctet का 200 most expected question social science का करवा रही हूँ, जिसका मैंने पार्ट वन और पार्ट टू करवा दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हो। और मैं आज आप लोग को उसका पार्ट थर्ड करवाऊँगी, जो मोस्ट एक्सपेक्टेड, uh, ctet का social science के क्वेश्चंस हैं। तो आप एग्ज़ाम हॉल में जाने से पहले एक बार ज़रूर इस वीडियो को देख लीजिएगा, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होगा। और वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि हो सकता है कि कुछ क्वेश्चन ऐसे ना हो कि आपके एग्ज़ाम में जो आएंगे और आपका छूट जाए, आप ना देखो, तो आप कोशिश करो अंत तक देखने के लिए। इसलिए मैंने इसको जो है अब छोटा छोटा कर दिया है, पार्ट थर्ड पार्ट फोर ऐसे आएगा। तो प्लीज़ आप क्वेश्चन को देखो अंत तक। और अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँगी आप तक मेरे नोटिफिकेशन पहुँच सके फ्रेंड, बस इसलिए। तो एक बार जाके देखिए। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक जो, जो है दिया हुआ है, उसको क्लिक करके आप ज्वाइन कर लीजिए, आपको पीडीएफ मिल जाएगा। Thank you friends, thank you very much, thank you, all the best आपके एग्ज़ाम के लिए।
तो हम लोग most expected, uh, questions and, uh, ऐसे क्वेश्चंस हैं जो previous year में पूछे गए हैं, वो मैं आप लोग को कराऊंगी। uh, इसके पहले मैंने, uh, 12 वीडियो social science के करवा चुकी हूँ, आप प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि क्वेश्चंस है, लोकतंत्र में चुनावों के संबंध में निम्नलिखित दो कथन पर विचार कीजिए। ठीक है, पहला क्वेश्चन है, प्रतिनिधित्व लोकतंत्र में लोग अपने प्रतिनिधियों को चुनकर अप्रत्यक्ष रूप से भाग लेते हैं और वे प्रतिनिधि पूरे देश के लिए कानून और नियम बनाते हैं। बी है, सरकारें नियमित चुनावों द्वारा बदली जा सकती है। सही विकल्प को चुनिए। ए सही है, बी गलत है। तो यहाँ ऑप्शन दिया हुआ है, आप देख पा रहे हो। तो आप मुझे बताओ कि कौन सा सही है और कौन सा गलत है। मैंने जो है पॉलिटिक्स के करवाए हैं, तो आप प्लेलिस्ट पर जाके ctet social science बोल के है, आप देख लीजिएगा। तो देखिए इसका जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा बताइए। इसका हो जाएगा फोर, यानी ए और बी दोनों सही है। ये बिल्कुल सही है कि प्रतिनिधित्व लोकतंत्र में जनता के प्रतिनिधि कानून तथा नियम बनाते हैं। यदि जनता चाहे तो प्रत्येक चुनाव के दौरान अपने प्रतिनिधि को बदल सकती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म मुगल चार बाग का एक स्थल नहीं है? तो देखिए कौन सा युग्म जो है मुगल चार बाग का एक स्थल नहीं है। हुमायूं का मकबरा, कुव्वत अल इस्लाम मस्जिद, शालीमार बाग या लाल महल बाड़ी। तो ये इसका जो हो जाएगा वो टू नंबर होगा, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद। ठीक है, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण जो है ये कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था। किन्होंने किया था?
कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। इसमें चार बाग पद्धति का प्रयोग नहीं किया गया है। शेष दिए गए जो विकल्प है, जैसे यहाँ पे हुमायूं का मकबरा, शालीमार बाग, ठीक है, और ताल मह, महल बाड़ी, इन सब में क्या हुआ है, जो चार बाग पद्धति का प्रयोग किया गया है, ठीक है। मुगल कालीन चार बाग पद्धति जो शेष में क्या है, ये सभी में देखने को मिल रहा है, लेकिन इसमें नहीं मिल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पंचायती राज प्रणाली के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो जैसे फर्स्ट है, जिला परिषद पंचायती राज प्रणाली का द्वितीय स्तर है। ग्राम सभा के सचिव का चुनाव उसके सदस्यों द्वारा किया जाता है। ग्राम पंचायत की अवधि चार वर्ष होती है। संवैधानिक दिशा निर्देशों के अंतर्गत देश के प्रत्येक राज्य में पंचायतों के संबंध में अपने कानून होते हैं। तो इनमें बोल रहा है कि कौन से कथन सही है, तो ऑप्शन देखिए आप यहाँ पे आपको सही पूछ रहा है। तो देखिए तो इसका क्या हो जाएगा थर्टी थ्री का, तो फोर जो है वो क्या है, सही है। संवैधानिक दिशा निर्देशों के अंतर्गत देश के प्रत्येक राज्य में पंचायतों के संबंध में अपने कानून होते हैं, ये बिल्कुल सही है। और ये जो तीनों देख रहे हैं ये बिल्कुल क्या है, गलत है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित व्यक्तियों में से किसकी कविताओं और विचारों को पंचवाणी और बीजक में संरक्षित किया गया है? तो पंचवाणी और बीजक में किसका किया गया है? तो देखिए ये जो है ना कबीर साहब का जो है पंचवाणी और बीजक में कविताओं को संरक्षित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गढ़ कटंगा के गोंड राज्य के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो आप थर्टी फाइव के देख पा रहे हैं, यह एक समृद्ध राज्य था। इसने जंगली हाथियों को पकड़कर और उनको दूसरे राज्य में निर्यात करके धन कमाया। दूसरा है, यह कमज़ोर बुंदेलों और मराठों के खिलाफ अधिक शक्तिशाली बना। थर्ड है, फिफ्टीन सिक्सटी फाइव में मुगल सेनाओं ने गढ़ कटंगा पर हमला किया और उन्हें रानी दुर्गावती द्वारा हार का मुंह देखना पड़ा। यह राज्य केवल नगरों से बना था। तो क्या हो जाएगा, देखिए तो थर्टी फाइव का जो हो जाएगा वो वन होगा। यह एक समृद्ध राज्य था, इसने जंगली हाथियों को पकड़कर और उनको दूसरे राज्यों में निर्यात करके धन कमाया। ठीक है, तो ये जो है बिल्कुल सही है गढ़ कटंगा के गोंड राज्य के संबंध में। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं। ये देखिए, ये जो गढ़ कटंगा है ना, ये मध्यकालीन भारत का एक महत्वपूर्ण राज्य था। ठीक है, यह राज्य जो है हाथियों के लिए प्रसिद्ध था। किसके लिए था? हाथियों के लिए। ठीक है, हाथियों के लिए क्या था, ये प्रसिद्ध था। साथ ही दक्षिण भारत तथा उत्तर भारत को जोड़ने का कार्य करता था ये राज्य। इसी कारण अकबर ने इसे अपने अधिकार में कर लिया था। किसको? गढ़ कटंगा को। ठीक है, तो मैंने इसके बारे में इतनी जानकारी दी, हो सकता है इसमें से भी कुछ क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, एलोरा की गुफा पंद्रह का भित्ति चित्र इसमें विष्णु को नरसिंह अर्थात पुरुष सिंह के रूप में दिखाया गया है, किस काल की कृति है? तो देखिए आप ऑप्शन देख पा रहे हो, राष्ट्रकूट काल, गुर्जर प्रतिहार काल, चालुक्य काल या गुप्त काल। तो क्या हो जाएगा? तो इसका जो होगा वो होगा राष्ट्रकूट काल। एलोरा की जो गुफा है पंद्रह का भित्ति चित्र, इसमें विष्णु का जो नरसिंह है, है नरसिंह तथा जिसको बोलते हैं पुरुष सिंह के रूप में दिखाया गया है। यह जो काल किस काल की कृति है? राष्ट्रकूट काल की। तो फ्रेंड्स अगर आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर दो और लाइक कर दो, क्योंकि देखो इसमें सब्सक्राइब करने में लाइक करने में पैसे नहीं लगते हैं, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। आ, बस हाँ ये होता है कि हम लोग मोटिवेट होते हैं, हमारे वीडियो जैसे ही हम डालते हैं तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाता है। अगर आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के रखते हैं तो बस यही एक हमारे लिए अच्छा होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से विषय निम्नलिखित में वस्तु विनिमय पद्धति की सही विशेषता कौन सी है? तो देखिए इसकी सही विशेषता कौन सी है? पहला देख रहे हैं आप, ये बोल रहा है वस्तुओं के लेन देन को आसान बनाती है, वह यह व्यापार है जिसमें वस्तुओं की अदला बदली में धन का प्रयोग किया जाता है, यह खर्चीला और समय साध्य प्रक्रिया है, यह धन का उपयोग किए बिना वस्तुओं की अदला बदली का व्यापार है। तो इसका क्या हो जाएगा? तो देखिए इसका जो होगा वो तीन है। तो सही विशेषता कौन सी है? यह जो वस्तु विनिमय पद्धति, ठीक, यह खर्चीला और समय साध्य प्रक्रिया है, तो ये जो है वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित स्थलाकृतियों में किसमें छत्रक शैल पाए जाते हैं? तो देखिए छत्रक शैल जो है वो किसमें पाए जाते हैं? तो छत्रक शैल जो है वो रेगिस्तान में पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाएंगे छत्रक शैल? रेगिस्तान में पाए जाते हैं। निम्नलिखित में से किसके नेतृत्व में बंगाल अठारहवीं सदी में धीरे धीरे मुगल नियंत्रण से अलग हो गया था? तो किसके काल में? पहला है मुर्शिद कुली खां, नादिर शाह या निजाम उल मुल्क आसफ जहाँ या अलीवर्दी खां। तो आपको क्या लग रहा है क्या हो जाएगा इसका? तो देखिए इसका जो हो जाएगा वो होगा मुर्शिद कुली खां, ठीक है, के नेतृत्व में बंगाल अठारहवीं सदी में धीरे धीरे मुगल नियंत्रण से अलग हो गया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ज्योग्राफी से किया हुआ है, इसमें वायुमंडल की परतें दिया हुआ है और विशेषता दिया हुआ है। तो आपको जो है कौन से परत की क्या विशेषता है ये देखना है। तो आप अगर नहीं देखें तो आप मेरे वीडियो में जाके जो ज्योग्राफी का इम्पोर्टेंट टॉपिक्स बोल के होगा इसमें भी है, और मैंने एनसीईआरटी में भी करवाए हैं, तो आप एनसीईआरटी का भी वीडियो देख सकते हैं। ज्योग्राफी के नाइन टेन एलेवन सभी का मैंने करवाया है। तो आप ये देखो क्षोभ मंडल, ठीक है, जो पहला परत है, तो क्षोभ मंडल की क्या विशेषता है ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ देखिए मौसम की लगभग सभी घटनाएं इसी परत में होती है।
तो देखिए क्षोभ मंडल में होती है तो इस हिसाब से वन का फोर होना चाहिए। तो आप इस तरह एग्ज़ाम हॉल में देख सकते हो किसमें वन का फोर है। तो देखिए हमारा क्या दिख रहा है कि ऑप्शन टू में जो है दिया हुआ है, यानी ये ऑप्शन हो जाएगा। अब आप मिला के देख लो बाकी परत का भी एक बार। तो जैसे कि क्षोभ मंडल, ठीक है, क्षोभ मंडल में हम बता दिए आपको कि मौसम संबंधी घटनाएं होती हैं, तो ये मिलान कर दीजिए। समताप मंडल, समताप मंडल का क्या हो जाएगा? तो समताप मंडल इसमें ओजोन गैस की एक परत होती है, है ना, जिसको ओजोनोस्फेयर भी कहते हैं। मध्य मंडल, मध्य मंडल में अंतरिक्ष से प्रवेश करने वाले उल्का पिंड इस परत में आने पर जल जाते हैं। जो अंतरिक्ष में से प्रवेश करने वाले जो उल्का पिंड होते हैं, अगर इस मध्य मंडल में आएंगे तो क्या होते हैं, वो जल जाते हैं। नेक्स्ट है बाह्य वायुमंडल। बाह्य वायुमंडल आयन मंडल इस परत का एक भाग है। तो जो बाह्य मंडल है उसे हम आयन मंडल भी कहते हैं। तो इसका ये हो गया। नेक्स्ट देखते हैं भारत में चिकित्सा पर्यटकों के संदर्भ में निम्नलिखित में दो कथनों पर विचार कीजिए। तो वे विदेशी पर वे विदेशी पर्यटक हैं। आप देखिए चिकित्सा पर्यटकों के संदर्भ में है, यहाँ ए और बी दोनों दिया है, दोनों में कौन सा सही है ये बोल रहा है। तो ये, ये जैसे फर्स्ट है, ये विदेशी पर्यटक हैं जो भारत के उन अस्पतालों में अपना इलाज कराने के लिए विशेष रूप से आते हैं जहां उन्हें देश की तुलना में कम मूल्य पर विश्व स्तरीय सुविधाएं प्राप्त हो जाती है। दूसरा है वे भारत के भीतर के ही प्रवासी हैं जो एक राज्य से दूसरे राज्य के उन अस्पतालों में अपना इलाज कराने के लिए जाते हैं जहां उन्हें अपने राज्य की तुलना में कम मूल्य पर विश्व स्तरीय सुविधाएं प्राप्त हो जाती है। तो इन दोनों में सही विकल्प कौन सा है? तो देखिए इसमें सही विकल्प जो होगा वो ए हो जाएगा, यानी ए सही है परंतु बी गलत है। यानी जो है वे विदेशी पर्यटक हैं जो भारत के उन अस्पतालों में अपना इलाज कराने के लिए विशेष रूप से आते हैं जहां उन्हें अपने देश की तुलना में कम मूल्य पर विश्व स्तरीय सुविधाएं प्राप्त होती हैं। ठीक है, तो ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट देखते हैं रमाबाई, जो महिला शिक्षा की योद्धा थी, कभी स्कूल नहीं गई, फिर भी उन्हें पंडिता की उपाधि दी गई। क्यों की, क्यों दी गई रमाबाई को? तो इसका क्या हो जाएगा? तो देखिए फोर्टी टू का जो हो जाएगा वो क्या होगा, मैं डायरेक्ट आंसर बता रही हूँ आपको, थ्री होगा। देखिए रमाबाई वे संस्कृत पढ़ना लिखना जानती थी, जो एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी, क्योंकि उनके समय में महिलाओं को इस प्रकार का ज्ञान अर्जित करने की अनुमति नहीं था, इसीलिए रमाबाई को पंडित की उपाधि दी जाती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 1856 ईस्वी में निम्नलिखित गवर्नर जनरलों में से किसने यह निर्णय किया था कि बहादुर शाह जफर आखिरी मुगल बादशाह होंगे और उनकी मृत्यु के बाद उनके किसी वंशज को बादशाह नहीं माना जाएगा? तो इसका क्या हो जाएगा बताइए।
बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप, डलहौजी। डलहौजी 1856 में जो है डलहौजी जो है गवर्नर जनरल थे। इन्होंने ये निर्णय किया था डलहौजी ने कि बहादुर शाह जफर आखिरी मुगल बादशाह होंगे और उनकी मृत्यु के बाद उनकी जो वंशज है वो उनको बादशाह नहीं माना जाएगा। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, औपनिवेशिक शिक्षा पर गांधी जी के विचारों के संबंध में निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन गलत है? तो देखिए इसमें से बोला कौन सा गलत है, यानी कोई एक ही होगा जो गलत होगा और जो है बाकी सभी क्या होंगे, सही होंगे। तो जैसे औपनिवेशिक शिक्षा ने भारतीयों के मस्तिष्क में हीनता का भाव पैदा कर दिया। दूसरा, अंग्रेजी में दी जा रही शिक्षा ने भारतीयों को अपने सामाजिक परिवेश से काट दिया। पश्चिमी शिक्षा में जीवन के अनुभवों और व्यवहारिक ज्ञान की अपेक्षा पाठ्य पुस्तकों पर अधिक बल दिया गया। अंग्रेजी शिक्षा पढ़ने और लिखने की अपेक्षा मौखिक ज्ञान पर अधिक बल दिया गया। तो इसमें कौन सा ऑप्शन है जो बोल रहा है, कौन सा कथन है जो गलत है? तो देखिए इसमें जो है फोर फोर जो है ये क्या है, गलत है। यानी अंग्रेजी शिक्षा पढ़ने और लिखने की अपेक्षा मौखिक ज्ञान पर अधिक बल दिया गया, ये गलत है। ठीक है, क्योंकि महात्मा गांधी जी जो है वो मातृभाषा में शिक्षा ग्रहण करने के पक्ष में थे। उनका कहना था कि बच्चे को मातृभाषा में ही शिक्षा देनी चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1857 के विद्रोह के तत्काल बाद ब्रिटिश सरकार की प्रशासनिक नीतियों में आए परिवर्तन के संदर्भ में निम्नलिखित दो कथनों पर विचार कीजिए। तो देखिए ए और बी दिया हुआ है। ब्रिटिश संसद ने 1858 ईस्वी में एक नया कानून पारित किया और ईस्ट इंडिया कंपनी के सभी अधिकार ब्रिटिश साम्राज्य के हाथ में सौंप दिए। ठीक, दूसरा है, यह तय किया गया कि सेना में भारतीय सिपाहियों का अनुपात क्या होगा, बढ़ाया जाए तथा यूरोपीय सिपाहियों की संख्या को कम किया जाए। तो इसमें से सही विकल्प आपको चुनना है। तो देखिए जो सही विकल्प हो जाएगा वो क्या होगा, इसका ए हो जाएगा, यानी इसका जो है ए सही है परंतु बी क्या है वो गलत है। 1857 के विद्रोह के तत्काल बाद ब्रिटिश सरकार की प्रशासनिक नीति में आए परिवर्तन के संदर्भ में कौन से कथन सही, यानी ब्रिटिश संसद ने 1858 में एक नया कानून पारित किया और ईस्ट इंडिया कंपनी के सभी अधिकार ब्रिटिश साम्राज्य के हाथों में सौंप दिया गया। तो ये जो है ऑप्शन क्या है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, दक्षिण भारत में नमक सत्याग्रह के एक वयोवृद्ध राष्ट्रवादी नेता निम्नलिखित में कौन थे? तो देखिए दक्षिण भारत का कौन था, तो सी जो है इसका जो ऑप्शन क्या हो जाएगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल, श्री राजगोपालाचारी, पोट्टी श्री रामुलु या महात्मा गांधी। तो इसका होगा टू, यानी श्री राजगोपालाचारी जो है ये दक्षिण भारत में नमक सत्याग्रह के एक वयोवृद्ध राष्ट्रवादी नेता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ज्योति ज्योतिराव फुले ने अपनी पुस्तक गुलामगिरी को निम्नलिखित में से किन्हें समर्पित किया था? तो किन्हें समर्पित किया था?
उन अमेरिकियों को जिन्होंने गुलामों को मुक्ति दिलाने के लिए अमेरिकी गृह युद्ध में भाग लिया था, ठीक है, उन्हें ज्योति राव फुले ने अपनी पुस्तक गुलामगिरी में इनको समर्पित किया था। भारत में उच्च न्यायालयों के संबंध में दो कथनों पर विचार कीजिए। पहला है उच्च न्यायालय राज्य सरकार के अंतर्गत आते हैं और उनकी ओर से ही कार्य करते हैं। बी है उच्च न्यायालयों के सभी न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्य के मुख्यमंत्री के साथ विचार विमर्श करने के बाद की जाती है। तो 48 का क्या हो जाएगा? तो देखिए इसका जो होगा वो टू होगा। ए और बी दोनों ही क्या है यहाँ पे गलत है, क्योंकि उच्च न्यायालय उच्चतम न्यायालय के नियंत्रण में कार्य करता है, ठीक है, उच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। यहाँ बोल रहा है मुख्यमंत्री द्वारा, तो ये बिल्कुल गलत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पदों में से कौन सी पद, कौन सी मदों, निम्नलिखित मदों में से कौन सी मद कैलिको के नाम से जानी गई है जिससे पुर्तगाली भारत से यूरोप ले गए थे? तो इसका होगा सूती कपड़े, सूती कपड़े। नेक्स्ट, ये लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद के क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको कराऊंगी, इसलिए आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और जो है बेल आइकन दबा दीजिए ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक मेरे नोटिफिकेशन पहुँच सके। एक शिक्षक अनुभव करता है कि उच्च प्राथमिक स्तर पर विषय का भार बहुत है, निम्नलिखित में से सबसे अच्छे उपागम का सुझाव दीजिए जो इस समस्या का समाधान करे। तो देखिए फिफ्टी का आपको क्या बिल्कुल सही लग रहा है, तो इसका जो हो जाएगा वो हो जाएगा फोर। ऐसी विषय वस्तु विकसित करे जो विषय सीमाओं को पार करके कई प्रतियों को सिखा सके, तो इसका फोर हो जाएगा। Thank you friends, thank you watching my video, और आप सब्सक्राइब कर लें, thank you. और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे चैनल का टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे दिया हुआ है, उसको आप ज्वाइन कर लें, वहाँ आपको पीडीएफ मिल जाएगा। Thank you.